हाई फ्रेंड्स चेस्ट क्लाश में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपसे बात करूँगा नेटवर्क और इंटरेट की बारे में कि नेटवर्क और इंटरेट में क्या फरक होता है तो दोस्तों हम स्टाट करते हैं नेटवर्क से अब network की बाते करें, जब दो या दो से अधिक computer आपस में एक दूसरे से interconnect होते हैं, तो उस चीज़ को हम बोलते हैं network, जिसके अंदर वो आपस में एक दूसरे की information को share कर सकें, अब सभी computer के बीच में जो connection होता है, वो connection wide भी हो सकता है, और wireless भी हो सकता है, और ज़्यादा की बात आती है internet की, internet के अंदर बहुत सारे network, एक दूसरे से interconnect होते हैं, वो पूरे network worldwide connect होते हैं, जिनको हम internet बोलते हैं, सबसे बड़े network को हम internet बोलते हैं, अगर कुछ और देखते हैं, network और internet के बारे में, तो network और internet दोनों wired भी हो सकते हैं, और wireless भी हो सकते हैं, और दोनों information को share करने के लिए use किये जाते हैं, network internet के network से छोटा होता है, लेकिन internet बहुत बड़ा network होता है, network एक internet का part होता है, लेकिन internet एक group of network होता है, कि बहुत सारे network मिलके क्या बनाते हैं, internet, तो दस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी, अगर अच्छी लगी हो तो इसको like केजिए, अगर कोई सुझावत देना चाते हैं, तो इसके उपर comment केजिए, अपने दुस्तों के साथ सेयर कीजिए, और हमारे चैनल सेस क्लास को सबस्राइब करना बिलकुन न बुले, थैंक यू, have a nice day,